नमस्कार, मैं सारिका श्रीवास्तव, स्वागत है आपका INN24 में। बढ़ते हैं Jharkhand की खबरों की ओर।
हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी आगामी 1 जुलाई को देश भर में होने वाले महाप्रभु जगन्नाथ की रथ यात्रा को लेकर निरसा स्थित जगन्नाथ मंदिर में कमेटी के सभी सदस्यों के बीच खासा उत्साह देखा जा रहा है। इसी कड़ी में आज निरसा जगन्नाथ मंदिर कमेटी के सचिव मनजीत सिंह ने नेतृत्व में बारहवां रथ यात्रा को बहुत ही भव्य रूप से आगे निकाले जाने को लेकर आपसी सहमति बनी, जिसके बाद इस वर्ष पहली बार एक साथ रथ यात्रा के दिन तीन रथों को बहुत ही भव्य रूप से सजाकर महाप्रभु जगन्नाथ भाई बलभद्र तथा बहन सुभद्रा तीन अलग-अलग रथों में ले जाने की बात कही गई, जिसको लेकर निरसा के नया डंगा कली मंदिर परिसर में तीन अलग-अलग रथों को बनाने और सजाने का कार्य आज पूरे ही विधि विधान से पूजा पाठ कर नारियल फोड़कर प्रारंभ किया गया, जिसमें मुख्य रूप से सचिव मंजीत सिंह के साथ तमाम मंदिर कमेटी के सदस्यगण उपस्थित रहे। मौके पर सचिव मंजीत सिंह ने कहा कि विगत दो वर्षों में कोरोना काल के चलते इस आयोजन को भव्य रूप नहीं दिया जा सका, पर इस बार कोरोना का संक्रमण कम होने के बाद सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का पूरी तरह से पालन करते हुए तीन अलग-अलग रथों की शोभा यात्रा निकाली जाएगी, जो निरसा में पहली बार होगा और भव्य होगा।
लेकिन कहीं ना कहीं कोरोना काल के चलते कुछ डिस्टर्ब हुआ। दो साल हम लोग कार में ही रथ बनाकर निकले थे, लेकिन इस बार माने जगन्नाथ प्रभु की बहुत माने कृपा हुई है कि कोरोना भी देश से चला गया है और उनकी कृपा से ही हम लोग फिर दो गो चेचिस लेके आए हैं, फिर उसका लोहा लेके आए हैं। इस बार हम लोग जगन्नाथ प्रभु की कृपा से और निरसा वासियों की कृपा से ये तीन रथ हम लोग बहुत ही भव्य और ऐतिहासिक निकालेंगे, ये हमको पूरी आशा है। हम लोग पूरा तन मन धन से सारे भक्त लगे हुए हैं जगन्नाथ प्रभु के और आज बहुत खुशी है।